रमजान में रोजदारों के लिए इफ्तार का इंतजाम कर आपस में भाईचारे और अमन की कई मिसालें कायम की जाती है। ऐसी ही एक मिसाल nagpur महाविकास अघाड़ी की व्रजमुठ सभा के दरमियान देखने को मिली। सभा के बीच जब शाम ढली और सभा में शामिल मुस्लिम बंधु कार्यकर्ता रोजे इफ्तार के लिए जगह तलाश कर रहे थे कि उसी समय क्षेत्र के रहवासी दिलीप नंदनवार ने देखा और सामने ही रहने वाली डॉक्टर गोतमारे परिवार से बात की और पलक झपकते ही उस परिवार ने रोजदारों को अपने घर के अंदर बुलाया, बिठाया और तुरंत ही इफ्तार का उनके लिए इंतजाम किया।
डॉक्टर गोतमारे परिवार द्वारा अपने हाथों के बने हुए केक, खजूर और शीतल जल की व्यवस्था की गई। पलक झपकते ही इन चीजों का इंतजाम कर इस परिवार ने रोजेदारों का दिल जीत लिया। उसी समय डॉक्टर शकील अहमद जहांगीर ने इस परिवार का शुक्रिया अदा किया और कहा कि यही प्रेम, भाईचारा, यही सभ्यता हमारे भारत की शान है और हम देश में यही प्यार, भाईचारे का माहौल बनाने निकले हैं, नफरत को मिटाने निकले हैं। इस इफ्तार के वक्त शकील जहांगीर के साथ इफ्तार में विभिन्न पार्टी के कार्यकर्ता भी शामिल हुए, जिनमें अफरोज खान, पूर्व कांग्रेस महासचिव रामटेक लोकसभा, रिजवान अंसारी, अध्यक्ष नेशनल कांग्रेस पार्टी मध्य nagpur, वसीम कुरैशी, युवक कांग्रेस रामटेक, अज्जू पठान, युवा नेता युवक कांग्रेस रामटेक, डॉक्टर एहसास अहमद भंडारा, अबरार खान मध्य nagpur, डॉक्टर इरफान अहमद सामाजिक कार्यकर्ता पारशिवनी nagpur तथा रविंद्र तरार पाटिल समाज सेवक पारशिवनी। इन सभी ने स्थानीय निवासी दिलीप नंदनवार और डॉक्टर गोतमारे परिवार का शुक्रिया अदा किया और गोतमारे परिवार तथा दिलीप नंदनवार परिवार के कुशल मंगल रहने की दुआएं भी दी। INBCN NEWS के लिए अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।